क्या होगा अगर आप 40 साल के हो जाओ और फिर एक दिन आप बैठे बैठे सोचो कि काश मैं अपनी टीनेजर वाली जिंदगी में जा पाता और मैं शायद कुछ ये अलग करता या फिर ये वाला डिसीजन ना लेता, इसके बजाय कुछ और डिसीजन लेता तो लाइफ कुछ और होती, कितना अच्छा लगेगा। मतलब ये अगर ऐसी चीजें हो जाएं, वैसे सोचकर भी काफी ज्यादा खुशी हो जाती है। लेकिन वो रियल लाइफ में तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन रियल लाइफ में तो पॉसिबल है। आज की इस वीडियो में ऐसी ही मूवी के बारे में चर्चा करने वाले हैं जिसका नाम है 17 अगेन, जो 2009 के आसपास आई थी। अब ये इस मूवी की जो लेंथ है वो तकरीबन डेढ़ घंटे के आसपास है। छोटी सी मूवी है लेकिन एंटरटेनमेंट है इस मूवी में। सबसे पहले एंटरटेनमेंट में जाने से पहले कि अच्छी है बुरी है, फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसकी कहानी की चर्चा कर लेते हैं। तो एक माइक नाम का एक व्यक्ति है जिसकी एज सैंतीस साल हो चुकी है। अब वो अपनी लाइफ में जब वो टीनेजर था, सत्रह साल का था, तो वो एक ऐसा डिसीजन लेता है जिससे उसके लाइफ पर, उसके जीवन पे, उसके करियर पे बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ता है। कैसा अच्छा बुरा वो तो जब आप मूवी देखोगे समझ जाओगे। अब ये अपनी लाइफ में यानी प्रेजेंट लाइफ में जब वो सैंतीस साल का हो गया, इसकी वाइफ ने इसको घर से निकाल दिया है, तलाक लेने की नौबत आ चुकी है, इसके बच्चे इसको पसंद नहीं करते, ये इसके बच्चे सोचते हैं ये एक हारा हुआ इंसान है, अपने करियर में कुछ नहीं कर पाया। इवन बच्चे मतलब सोचते हैं कि उनके पिता जो है यानी जो माइक है उसके पास टाइम नहीं है अपने बच्चों के लिए भी, और माइक की जॉब भी जा चुकी है। मतलब इतनी सारी प्रॉब्लम्स इस इंसान के साथ चल रही हैं। फिर ये एक ऐसे व्यक्ति से मिलता है जो इसको ये कहता है कि भाई एक काम कर, तू सत्रह साल का हो जा, जो तुझे उखाड़ना है उखाड़ लियो, सत्रह साल का हो गया। लेकिन एक चीज यहाँ पे क्लियर कर देता हूं, यहाँ पर इसको सत्रह साल का तो कर देते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो सैंतीस साल का था उसको बीस साल पहले यानी पास्ट में लेके चले जाते हैं। नहीं, उसको उसी प्रेजेंट टाइम में उसकी एज सैंतीस से घटा के सत्रह कर देते हैं, यानी बीस घटा के उसको एट प्रेजेंट टाइम में सत्रह का हो जाता है। अब इतनी क्लैरिफिकेशन मुझे इसलिए देनी पड़ी क्योंकि कईयों को लगता है यार पास्ट में चला जाएगा, शायद अपना डिसीजन चेंज कर लेगा। नहीं, वो प्रेजेंट में ही रहता है। अब जब ये सत्रह साल का होता है, ये कॉलेज ज्वाइन <laughs> करता है, मतलब ये काफी मुझे चीज अच्छी लगी। मतलब मैं सोचता हूँ कि अभी जब मैं जॉब कर रहा हूँ, जॉब करते करते मैं सोचता हूँ यार एक बार मुझे भी यार लाइफ जीने का फिर से मौका मिले, मैं स्कूल लाइफ में जाऊं, फिर मैं एक अलग तरीके से लाइफ को जीऊं, या कॉलेज लाइफ में जाऊं फिर से उसको जीने का मतलब एक अलग अनुभव मुझे हो। इसको भी सेम वही फीलिंग हो रही है, मतलब ये जी रहा होता है तब इसको एहसास होता है कि इसने जब उस सत्रह साल की एज में जो उसे एहसास होना चाहिए था, जो एक्चुअल में सत्रह साल का था, वो एहसास उसे नहीं होता है। जब अब जाके वो सैंतीस साल से अब सत्रह साल का किया गया है, तब उसको जो एहसास हो रहा होता है, उसके एक लाइफ का एक मतलब समझ में आ रहा होता है। अपने बच्चों के साथ एक अलग तरीके से वो ट्रीट करता है, अपने बच्चों से घुलता है मिलता है, जो बच्चे उसको पसंद नहीं करते थे, एक अलग नजरिए के साथ उनके जाता है। अब ऑब्वियसली बच्चे तो अपने बाप को नहीं देखेंगे ना, अब बच्चे नहीं जानते हैं उनका बाप है भाई साहब, वो बीस साल पहले ऐसा दिखता था, अब उसके साथ घुलते मिलते हैं, एक अलग ही अनुभव निकल कर सामने आता है। तो ये सारी चीजें जो है आप लोगों को इस मूवी में देखने को मिलने वाली हैं। अब इसका क्या मतलब बनता है, भाई ये क्यों बनाई गई है? देखो कहीं ना कहीं एक लाइफ में हम ऐसा डिसीजन लेते हैं जिससे हमें रिग्रेट होता है और फिर हम सोचते हैं कि यार मैं उस गलती को ना करता या फिर वो चीज मैं ना करता तो शायद मेरी लाइफ अलग होती और आज मैं ये भुगतान नहीं कर रहा होता। तो इसके ऊपर तो देखो यार बहुत बड़े विचारधारक बैठे हैं, वो इसके ऊपर चर्चाएं कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि यार देखो लाइफ जैसा है वैसा रहो, हो गया जो हो गया, अपनी लाइफ को जीना सीखो। वही चीज ये सिखाती है कि आपके पास जो लाइफ है ना वो बहुत ज्यादा सुंदर है, आप उसको जियो, इतनी बुरी नहीं है, अच्छी चीजें हैं, उनके साथ जीना सीखो, उनको खुशी के साथ रहना सीखो उनके साथ। खैर अब मूवी में क्या अच्छा है क्या बुरा है उसके बारे में अगर चर्चा करें तो अच्छी यही चीज है कि हमें एक Comedy वाली इसके अंदर जो सीन हमें देखने को मिलता है वो बहुत बढ़िया लगे। कुछ कुछ ऐसे सीन थे मतलब आप उनको फिर से रिपीट कर कर देखेंगे, आ, काफी बढ़िया। तो फिलहाल मैं उनके बारे में डिस्कस नहीं करना चाहता, फिर कहोगे कि आपने स्पॉइलर दे दिया। और जितनी मैंने कहानी बताई है ना उतनी आपको जब आप इसका YouTube पे ट्रेलर देखोगे उतनी ही कहानी इसमें देखने को मिलेगी। इवन आप इसके नाम से समझ जाओगे 17 अगेन, यानी इसको 17 साल का कर देना। इसमें ऐसा नहीं है कि मैंने सारी स्टोरी बता दी है, बस एक ऊपरी ऊपरी तौर पे बताई कि इसके अंदर क्या कहानी होने वाली है। स्टोरी भले ही प्रेडिक्टेबल हो लेकिन ये आपको शुरू से लेकर आखिर तक अपने साथ बांध के रखती है, जो काफी अच्छी बात है। और जैसे मैंने कहा Comedy सीन इसके अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, बल्कि कई कई तो। अब बुरी चीजों में या कमियों में अगर मैं बात करूं तो देखो यार, एक हम हमारे मन में एक ऐसी सोच होती है कि यार मैं एक दिन स्कूल में या कॉलेज में जाऊंगा तो ऐसे टशन के साथ जाऊंगा, लड़कियां सब ऐसे देख रही होंगी, टीचर्स के अंदर रुतबा ही रुतबा, मजे ही मजे। <laughs> ये मजे मजे वाले मैंने रील इतनी ज्यादा देख ली है ना, बार बार यही शब्द निकल रहा है। तो इस तरीके की फीलिंग हम जब महसूस करते हैं वही चीज इसमें दिखाई गई है, बस बावजूद ऐसा एक्चुअल में होता नहीं है, वो दिखा दी मूवी के अंदर, ठीक है भाई आप देख रहे हो। और कुछ सीन इसके अंदर Comedy वाले ऐसे थे यार, वो थोड़े इरिटेट करते हैं। एक बेटा, बेटा नहीं, एक बेटी और उसके बाप के टाइम का वो जो मुझे वो बहुत वियर्ड लगा। हाँ, ये कुछ छोटी मोटी कमियां हैं जो मुझे लगता है कि यार जो इस मूवी को थोड़ा बहुत मतलब इंटरेस्टिंग कम बनाती हैं। फिलहाल इनको भी आप थोड़ा इग्नोर कर सकते हो। मेरी तरफ से तो देखो यार इसको मैं देना चाहूंगा 6.5 आउट ऑफ 10। आप लोगों ने अगर नहीं देखी है तो ये मूवी देख लेना, अमेज़न के ओटीटी प्लेटफॉर्म पे आपको मिल जाएगी। अगर देखी है और आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा इस मूवी को देखने का वो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।